प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने बारांसी से अपना नामांकन दाखिल कर दिया है प्रधान मंत्री मोदी ने अपने बिरोधियों पे ले लिए और साथ में उन्होंने ये भी बोल दिया कि वो दिलों को जीतना चाहते हैं दलों को नहीं और कारिकरताओं को बहुत सारी नसीहत भी दी और इस अवसर पे सबसे ज़्यादा जो नजर लगी हुई थी लोगों की क कि आखिरकार मैभी चवकिदार जो कंपेन शुरू हुआ है और प्रधान मंत्री ने सफाई कर्मियों के प्रयाग राज में पैर धोय थे कि कौन-कौन इस बार उनके प्रस्तावक होंगे और इसको ले करके तरह-तरह के क्यास लगाए जा रहे थे बहुत सारे लोगों ने प पार नाम सेलेक्ट हुए उसमें से एक डोम राजा है जगदिश चोधरी वो प्रस्तावक बने हैं प्रधान मंत्री नरेंद मोदी के संग के पुराने कारिकरता हैं सुबास गुपता उनको बनाया गया है उनका प्रस्तावक और पंडित मदन मोहन मालवी की मानस पूत्री म बोली बेटी हैं अनपूर्णा सुकला वो मोदी की इस बार प्रस्तावक बनी है और एक प्रसी बैग्यानिक है राम संकर पटेल वो मोदी के प्रस्तावक बने हैं ये चार नाम हैं बता दे कि जब भी नमांकर होता है किसी भी राश्टी दल का या पंजिकृत पार्टी का उसके जो है चार सेट में आमांकर दाख्री किया जाता है और हर सेट का अलग-अलग प्रस्तावक होता है उसIsisाब से चार प्रस्तावक चाहिए होता है जब आप निर्दली कंडिडेट होते हैं तब आपको ज़्यादे प्रस्तावक की जरूरत पड़ती है तो इस तरह से ये चार लोग उनके प्रस्तावक बने पिछली बार भी मदन मोहन मालवी के परिवार से जस्टिस को लिया गया था जो एरिटाइट जस्टिस थे छनुडाल मिस्रा को लिया गया था और चार नाम थे इस तरह से और इस बार भी अलग-अलग सेगमेंट से समाज के हर बार अब बाद में सेलेक्ट हुए उसमें किसी चोकिदार का नाम नहीं है तो इस खबर पर हम नजर बनाये हुए हैं जो भी अपडेट होगा हम आपको बताते रहेंगे आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमरा डिजिटल चैनल इन खबर थैंक यू इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूल